नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. हरियाणा की आदमपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा के बाद राज्य में राजनीतिक हलचल तेज हो गई है। राज्य की सत्ताधारी बीजेपी ने चुनाव के लिए प्रभारी और सह प्रभारी नियुक्त कर 6 अक्टूबर को मीटिंग कॉल कर ली है। वहीं कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने भी कैंडिडेट की तलाश तेज कर दी है। पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने दूसरे दलों के नेताओं पर नजर गड़ा दी है। हालांकि उपचुनाव को लेकर जेजेपी और इनेलो की तरफ से अभी कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। वहीं जेजेपी भाजपा को सहयोग करेगी तो इनेलो इस चुनाव के जरिए अपनी खोई हुई राजनीतिक जमीन वापस लाने की कोशिश कर सकती है। हरियाणा में पंचायत चुनाव की घोषणा अचानक टाल दी गई है। सबके मन में सवाल था कि अचानक ऐसा क्यों हुआ कि इसे टाल दिया गया। इसकी वजह आदमपुर विधानसभा सीट के उपचुनाव बने। पहले सोमवार को घोषणा की तैयारी थी। इससे ठीक एक दिन पहले हरियाणा राज्य चुनाव आयोग को पता चला कि आदमपुर उपचुनाव की घोषणा होने वाली है। इस वजह से 24 घंटे के भीतर राज्य चुनाव आयोग ने अपने पैर पीछे खींच लिए। साथ ही यह भी माना जा रहा है कि हरियाणा सरकार नहीं चाहती कि आदमपुर उपचुनाव से पहले पंचायत चुनाव हो। हरियाणा की आदमपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा ऐसे वक्त हुई जब भाजपा के तमाम दिग्गज राज्य से बाहर हैं। कल मंगलवार को जब घोषणा हुई तो हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर दुबई पहुंच चुके थे। वहीं आदमपुर उपचुनाव के प्रभारी बनाए गए कृषि मंत्री जेपी दलाल लंदन में हैं। सीएम की गैर मौजूदगी में चुनाव के ऐलान के साथ संगठन ने एक्टिव होना था, लेकिन भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी त्रिपुरा में दुर्गा पूजा देखने गए हुए हैं। माना जा रहा है कि हरियाणा भाजपा को चुनाव की घोषणा का अंदाजा नहीं था। उपचुनाव की घोषणा के दौरान हरियाणा के सीएम मनोहर लाल और डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला दोनों ही दुबई दौरे पर गए हुए हैं और वहां पर वे विदेशी कंपनियों को हरियाणा में निवेश के लिए बैठकें कर रहे हैं। हरियाणा के हिसार जिले के आदमपुर उपचुनाव की घोषणा सोनाली फोगाट परिवार के लिए भी सरप्राइज साबित हुई। सोनाली की बहन रुकेश पूनिया ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। इसके लिए 23 अक्टूबर को समर्थकों की मीटिंग भी बुलाई गई थी। इससे पहले ही चुनाव की घोषणा हो गई। यही नहीं, नामांकन की आखिरी तारीख भी 14 अक्टूबर है। आदमपुर उपचुनाव में रुकेश पूनिया इसलिए अहम है क्योंकि सोनाली की मौत के बाद उनकी राजनीतिक विरासत उन्हें ही मिली है। हरियाणा ने commission for air quality management policy यानी CAQM तैयार कर ली है। अब दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में होने वाले एयर पॉल्यूशन का परमानेंट सॉल्यूशन होगा। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि पॉलिसी को जमीन स्तर पर लागू करके एयर पॉल्यूशन के स्तर में कमी लाई जाएगी। इसके लिए जिन अफसरों को जिम्मेदारी दी गई है वह अपने अपने काम में पूरा करने में लग जाएं। आगामी तीन दिन बारिश के डर से प्रदेश भर के सात जिलों की अनाज मंडियों में धान की आवक तेज हो गई है। मंडियों में धान का उठान धीमा होने से जाम के हालात पैदा होने लगे हैं। अब तक सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश के सात जिलों में एक लाख निन्यानवे हजार तीन सौ पाँच मीट्रिक टन धान की आवक हो चुकी है। बात करें कुरुक्षेत्र की, तो कुरुक्षेत्र में सबसे ज्यादा यानी चौरानवे हजार चार सौ पचास मीट्रिक टन धान की आवक हो चुकी है। मंडी में धान लेकर आए किसानों के अनुसार गत वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष पीआर धान हाथों हाथ बिक रही है। जो किसान ज्यादा नमीयुक्त धान कटवा कर ला रहे हैं उनमें कट लगकर समर्थन मूल्य से कम भाव मिल रहे हैं।
राजस्थान में 2023 के विधानसभा चुनाव अब नजदीक हैं। अब से ठीक एक साल बाद यानी 2023 में अक्टूबर के महीने में चुनाव के लिए आचार संहिता लागू हो जाएगी। ऐसे में कांग्रेस और बीजेपी दोनों की नजर राजस्थान पर है। कांग्रेस के नेता लगातार जहां सरकार रिपीट करने की बात कर रहे हैं, वहीं बीजेपी भी सितंबर के एक ही महीने में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को राजस्थान में लाकर चुनावी मोड एक्टिव कर चुकी है। राजस्थान सबसे बड़ा कांग्रेस शासित राज्य है। ऐसे में कांग्रेस इसे खोना नहीं चाहती और बीजेपी हर हाल में दो हज़ार तेईस में राजस्थान में लौटना चाहती है। मगर इस चुनाव को लेकर जब दोनों पार्टियों की तैयारियां और उनकी रिपोर्ट कार्ड पर नजर डालते हैं तो स्थितियां बिल्कुल विपरीत नजर आती हैं। बीजेपी एक तरफ जहां बूथ स्तर तक खुद को मजबूत करने में लगी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेसी आपसी कलह से नहीं उबर पा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सोमवार से तीन दिन के जम्मू कश्मीर दौरे पर हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने राजौरी में एक रैली को संबोधित किया। शाह ने कहा, सत्तर साल तक जम्मू कश्मीर पर तीन परिवारों ने राज किया। लोकतंत्र सिर्फ अपने परिवारों में बना दिया था। तीन परिवारों ने लोकतंत्र और जमहूरियत का मतलब सिर्फ पीढ़ियों तक शासन करना बना दिया था। पहले जो हक तीन परिवारों के साथ था, आज वह अधिकार तीस हजार लोगों को मिला है। रैली में मोदी मोदी के नारे उन लोगों के लिए जवाब हैं जो कहते थे कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटेगा तो आग लग जाएगी और खून की नदियां बह जाएगी। अगर अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए नहीं हटता तो जम्मू कश्मीर में ट्राइबल रिजर्वेशन नहीं मिलता। नॉर्थ कोरिया ने मंगलवार को जापान की ओर बैलिस्टिक मिसाइल दागी। साउथ कोरिया के ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि नॉर्थ कोरिया ने अपने पूर्वी तट से एक बैलिस्टिक मिसाइल दागी है। एक हफ्ते के भीतर कोरिया का यह पांचवां मिसाइल परीक्षण है। 2017 के बाद नॉर्थ कोरिया की यह पहली मिसाइल है जो जापान के ऊपर से गुजरी है। मिसाइल जापान से करीब 3000 किलोमीटर यानी 1860 मील दूर प्रशांत महासागर में गिरी। नॉर्थ कोरिया की इस हरकत के बाद जापान में अलर्ट जारी किया गया। मिसाइल लॉन्च की जानकारी के बाद जापान की सरकार ने सभी नागरिकों को सुरक्षित जगह पर जाने को कहा। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने लॉन्च को हिंसक व्यवहार बताते हुए इसकी कड़ी निंदा की है। दसवीं पास युवाओं के लिए इंडियन नेवी में निकली वैकेंसी। 18 से 25 साल तक की उम्र के कैंडिडेट कर सकेंगे अप्लाई। एक लाख तक मिलेगी सैलरी। चुने जाने वाले उम्मीदवारों को वेस्टर्न नेवल कमांड के कंट्रोल में किसी भी यूनिट में नौकरी करनी होगी। हालांकि नौसेना की जरूरत के अनुसार उनका देश में किसी भी नेवल यूनिट या फॉर्मेशन में नौकरी करने के लिए ट्रांसफर किए जा सकते हैं। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।